तो क्या आप भी सफ़ेद बालों को हमेशा के लिए काला करना चाहते हैं? अगर आप भी घर बैठे अपने सफ़ेद बालों को नेचुरल तरीके से काला या फिर ब्राउन करना चाहते हैं, कोई भी हेयर डाई या फिर कोई भी केमिकल वाला कलर यूज़ नहीं करना चाहते, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। तो वीडियो को एंड तक देखें, बिना स्किप किए वीडियो को फुल फॉलो कीजिएगा ताकि आपको भी सारे प्रोसेस का पता चल जाए कि किस तरीके से इसको हमने बनाया और किस तरीके से बालों में अप्लाई करना है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ बहुत ही मज़ेदार मैजिकल बेहतरीन natural hair dye बनाने का तरीका। कॉफ़ी के साथ बना हुआ ये हेयर डाई ना सिर्फ बालों को खूबसूरत रंगत देगा बल्कि बालों को थिक करेगा और इसके इस्तेमाल से बालों का गिरना और टूटना बंद हो जाएगा, सिल्की शाइनी और खूबसूरत नरम और मुलायम बाल हो जाएंगे। क्योंकि मैंने इसमें ऐसी मैजिकल चीज़ें ऐड की हैं जिससे हमारे बाल बहुत ही घने, सिल्की शाइनी और मजबूत हो जाएंगे ना, आप ये खुद ही हैरान हो जाएंगे। तो आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आया लाइक कीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए जी यहाँ पर रेमेडी को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लिए एक मैजिकल चीज़ जो कि हमारे घर में मौजूद होती है, वो है लौंग। तो लौंग हमारे बालों को जड़ से मजबूत करेंगे और जो हमारे बाल ग्रे हो चुके हैं उसको जड़ से ही काला करेंगे। लौंग हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए। तो यहाँ पर हमने ले लेना है एक बड़ा चम्मच लौंग। तो एक सॉस पैन में या फिर एक फ्राई पैन में ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच लौंग हमने ऐड कर दिया। इसके अंदर हम शामिल कर देंगे इंस्टेंट कॉफ़ी। तो कॉफ़ी आप किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। यहाँ पर हमने कॉफ़ी लेनी है, कोई भी इंस्टेंट कॉफ़ी जो कि हमारे बालों के लिए बेहतरीन बेनिफिशियल है। यह हमारे बाल जो ग्रे हो चुके हैं, सफ़ेद हो चुके हैं, उसको natural brown color करेगी। तो क्या आपको पता है लौंग और कॉफ़ी बहुत ही बेनिफिशियल है, प्रॉपर्टीज़ है हमारे बालों के लिए, हमारे सेहत के लिए। तो जिससे आप घर बैठे अपने बालों को काला या फिर ब्राउन कर सकते हैं, वो भी आसान तरीके से। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। चले जी मैंने तो आपको बहुत ही फ़ायदे बता दिए। इसके अंदर हमने शामिल कर दी थी लौंग और कॉफ़ी। कॉफ़ी ऐड करने के बाद इसके अंदर हमने शामिल कर दिया था पानी। पानी हमने इतना ऐड करना है, अपने बालों की लेंथ के हिसाब से पानी ऐड कीजिएगा। तो इसको हम सात से आठ मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर बॉयल आने तक पकाएंगे। तो सात से आठ मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसमें अच्छे तरीके से बॉयल आ चुका है। इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसको हम स्ट्रेनर की मदद से छान लेंगे। इसको आप किसी मलमल के कपड़े से भी छान सकते हैं। इसको ठंडा करने के बाद छान लेने के बाद इसके अंदर हम शामिल कर देंगे कोका पाउडर, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो कोका पाउडर हमारे बालों को बहुत ही मजबूत बनाएगा, हमारे बालों को जो है ना लंबा करेगा और स्ट्रेट करेगा और शाइनी देगा। आप हमारे वीडियो कौन से शहर कौन से मुल्क से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसके अंदर हमने शामिल कर दिया था तीन छोटे चम्मच कोका पाउडर। अब इसके अंदर हम शामिल कर देंगे दोबारा इंस्टेंट कॉफ़ी। एक चम्मच इसमें हमने शामिल कर देनी है इंस्टेंट कॉफ़ी, जो कि हमने इसमें ऐड कर दी छोटा चम्मच। इसके अंदर ऐड करने जाए Corn starch या फिर कॉर्नफ्लोर, जो कि हमारे बालों को सिल्की करेगा, शाइनी करेगा और साथ ही हमारे बालों को सॉफ्ट बनाएगा।
तो इस रेमेडी को इस्तेमाल करने के बाद आपके बाल इतने खूबसूरत हो जाएंगे, इतनी शाइनी हो जाएंगे, इतने मज़ेदार हो जाएंगे कि आप जो है ना खुद ही इसको बार बार इस्तेमाल करेंगे। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अब सबको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें कोई भी लम्स वगैरह ना हो, सारी चीज़ अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। पहले एक पैन के अंदर शामिल कर देंगे सारा मिक्सचर जो कि हमने कॉफ़ी पाउडर, लौंग और कोको पाउडर का बनाया था। सबको ऐड करने के बाद इसको मीडियम लो फ्लेम पर पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए, ताकि ये स्टकी हो जाए अच्छे तरीके से, अच्छे तरीके से गाढ़ा होने लगी, क्रीमी सा हमारा मिक्सचर बन के रेडी हो जाए। जैसे ही अच्छे तरीके से आप मिक्स करेंगे ना, ये गाढ़ा होने लगे, क्योंकि इसमें हमने ऐड किया था Corn starch यानी कि कॉर्नफ्लोर। अब इसको अच्छे तरीके से दोबारा मिक्स कर लेंगे, सारी चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएंगी। अब यहाँ पर बात ख़त्म नहीं होती। अब बालों को हेल्दी बनाने के लिए, बालों को काला करने के लिए और उसको जो है ना जड़ से मजबूत बनाने के लिए हम इसमें ऐसी कुदरती चीज़ें ऐड करेंगे जिससे हमारे बाल बहुत ही मजबूत सिल्की शाइनी होंगे। अगर बालों को जड़ से मजबूत बनाना है और जड़ से जो है ना काला करना है तो वीडियो को सेव कर लें या फिर वीडियो को पूरा देखिएगा। अब सबको इस तरीके से मिक्स करने के बाद इसको हम ऐड कर देंगे किसी बॉल के अंदर या फिर किसी कंटेनर के अंदर। इस तरीके से ये हमारा डाई बन के रेडी हो चुका है, जो कि हमारा बहुत ही डार्क ब्राउन कॉफ़ी कलर्स में आ चुका है, बहुत ही मज़े का लग रहा है। अब इसके अंदर हम ऐड करने जा रहे हैं ऑलिव ऑयल। इसमें आप कोई भी जो है ना ऑयल ऐड कर सकते हैं, एक्स्ट्रा वर्जिन का हम इसमें ऑयल ऐड कर रहे हैं, ऑलिव ऑयल। जैतून के तेल का आपका पता ही है, हमारी स्किन के लिए, हमारी बॉडी के लिए, हमारे हेड के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको आप अगर रेगुलर इस्तेमाल करेंगे ना, आपको इतने फ़ायदे मिलेंगे, अब मैं आपको क्या बताऊँ। अब इसके अंदर हम ऐड करने जा रहे हैं मैजिकल ऑयल, वो है कोकोनट ऑयल। ये आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, लेकिन खालिश लीजिएगा। यहाँ पर हमने एक बड़ा चम्मच जिसमें ऐड कर देंगे कोकोनट ऑयल। बालों के लेंथ के हिसाब से आप सारे ऑयल ऐड कीजिएगा। अब इसके अंदर हम ऐड करने जा रहे हैं एप्पल साइडर विनेगर। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, ये लाजमी ऐड कीजिएगा। ये हमारे बालों को जो है ना नेचुरल कलर जो है ना उसको फिक्सर करेगा, मतलब यूँ कहें colour fix. Apple cider vinegar आपके कलर को फिक्सर करेगा आपके बालों में। तो ये हमारा बहुत ही बेनिफिशियल मैजिकल जो है ना मास्क कहें या फिर हेयर डाई कहें बन के रेडी हो चुका है। पहले ही इस्तेमाल से आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आने लगेगा। I am sure कि आपको ये रेमेडी बहुत ही बेनिफिशियल आपकी होने वाली है, आपको बहुत ही पसंद आएगी। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलें फिर जान लेते हैं इसको इस्तेमाल कैसे करना है। तो ये रेमेडी आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली, आपकी फेवरेट होने वाली। अगर इस तरीके से आपके भी ग्रे बाल आ चुके हैं, यानी अगर आपके बाल जो है ना उम्र से पहले ही सफ़ेद होने लगे हैं, यानी कि प्री मेच्योर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है या फिर रह रही है या फिर स्टार्टिंग हो रही है, तो अभी से ही आप इस रेमेडी को इस्तेमाल करेंगे ना, आपके जड़ से ही बाल काले होना स्टार्ट हो जाएंगे। नेचुरली चीज़ों से हमने ये बनाया था, तो बालों को भी नेचुरल तरीके से काला करेगा। तो इस वीडियो में जिस तरीके से हम आपको अप्लाई करना दिखा रहे हैं, आप अपने बालों पर भी इस तरीके से अप्लाई कीजिएगा। आप जड़ तक इसको जाएंगे ना, जब लगाएंगे ना, आपके सारे बाल काले होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो अक्सर यही होता है कि जिनके बाल ग्रे हो जाते हैं, सफ़ेद हो जाते हैं, वो कलर करना स्टार्ट कर लेते हैं, यानी केमिकल भरे कलर, जिससे हमारे बाल डैमेज हो जाते हैं, हमारे बाल और सफ़ेद हो जाते हैं, ग्रे हो जाते हैं। इस तरीके से जब आप घर में नेचुरल तरीके से रेमेडी तैयार करेंगे, हेयर डाई बनाएंगे, अपने बालों पर लगाएंगे ना, एक ही दफ़ा में आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आने लगेगा। तो सारी नेचुरल चीज़ें जो हमने इस्तेमाल की थी वो आपके बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, आपकी स्किन के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। यकीन करें, आप सारी चीज़ों को छोड़ दें, नेचुरल चीज़ों से रेमेडी बनाएं अपने बालों के लिए, अपनी स्किन के लिए, वो अप्लाई करें। सारी चीज़ों को छोड़ने के बाद जब आप रेमेडी नेचुरल इस्तेमाल करेंगे ना, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। आपकी स्किन बेहतर हो जाएगी, आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे, आपके बाल बहुत ही शाइनिंग और स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। इस तरीके से बालों में अप्लाई कर दे रहे हैं और उसको हम दो घंटे के लिए या फिर तीन घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से Cooking With Rafiya Odho को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फिर मिलते एक नई और बहुत ही मज़ेदार सी मैजिकल रेमेडी के साथ। Take care, bye bye.